असम में पौर निकाय कर्मचारी संस्था द्वारा पूरे राज्य में 10 दिवसीय हर्टाल तिन सुख्या नगरपालिका के कर्मचारी भी 28 सितंबर से 10 दिवसीय हर्टाल पर साथ सूत्री मांगों को लेकर 15 वर्षों से आंदोलन कर रहे है कर्मचारी किसी भी सरकार द्वारा नहीं मिला निया आए अखिल असम पौर निकाय कर्मचारी संस्था केंड्रिय समिती के आहवान पर 28 सितंबर से पूरे राज्य में अपनी मांगों को लेकर पौर निकाय कर्मचारीयों की 10 दिवसीय हर्टाल आरंभ हो चुकी है अन्य शहरों के साथ तिन सुकिया में भी तिन सुकिया नगर पालिका के कर्मचारीयों द्वारा हर्टाल जारी है मारी यह कर्मचारीयों लेख आज हर्ताल का दूसरा दिन है तिन सुक्या नगरपालिका के कर्मचारी अखिल असम पौर निकाय कर्मचारी संस्था केंड्रिय समिती के केंड्रिय सह सच्चिप तिन सुक्या नगरपालिका के अभियंता ज्योती प्रसाद दास के नेत्रित्व में हर्ताल पर है जियोती प्रसाद दास के अनुसार राज्य में आज तक जितनी भी सरकार आए किसी ने भी हमारी मांगो पर ध्यान नहीं दिया हम अपनी साथ मांगो को लेकर पिछले 15 वर्षों से आंदोलन कर रहे हैं पर आज तक हमें न्याय नहीं मिला हमारी मांगो में पौर निकाय कर्मचारियों के नौकरी का सरकारी करण, बकाया बेतन का भुकतान, पौर निकाय में कर्मरत सफाई कर्मचारी, फिक्सट पे कर्मचारियों को स्थाई नौकरी देना आदी मुख्य है श्रीदास के अनुसार 2013 के 4 सितंबर को सरकार द्वारा केबिनेट में पौर निकाए कर्मचारियों की नौकरी के सरकारी करण का निर्ने लिया गया था जिसको आज तक कारेकारी नहीं किया गया श्रीदास के अनुसार पंचायत के कर्मचारियों का सरकारी करण हो चुका है पर हम लोगों का नहीं हुआ अमार मात्रो केतामान दभी जी किता हम पुम्पुन नाज्यो दभी खिनी सरकारे अजिलेके मनी नुल्वार बभी आमी पुनोर अंदोलोन काईज़ुसी ला अही बोलोगा हुआ पुटिवार अमी आंदोलोन काईज़ुसी ग्रहन करुए के गिता दभी हन नबत सरकारे अमार होटे आलूशनात भः आमाक अस्टाख दिया अमार दभी हमु पुरान करा काने किन्टो पिसोलोई है अस्टाख पुरान नकार काऊनी आमी पुनोर अंदोलोन काईज़ुसी ला बोलोगा हुआ पुट्धान अतो अमार पुरोहभार कलमसारी होकलार साकरी सरकारी करा अमार मुख्ष दभी पुरोहभार काईज़ुसी ला बोलोगा है किन्तो पुरोहभार कलमसारी होकला अमारे अंदोलोन काईज़ुसी सोली आशे इधर दस दिनों के हर्टाल का प्रभाव तिन सुकिया नगरपालिका के कामों के साथ तिन सुकिया शहर की साफ सफाय पर भी पड़ेगा दस्क रपोर्ट पीक नूस तिन सुकिया